जैहिन साथियो मैं सशिकमर पटेल आप सभी को PBR स्टेडी अप्लिकेशन एवं योट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं तो साथियो आज की इस क्लास में लेक्चर नमर 5 है अब का यह लेक्चर नमर 5 है ठीके दिख रहा है ना आज हम लोग नाउन की सुरुवाती करेंगे बहुत बेसिक से ले करके चलेंगे जहां पर आपको पेशिंस बनाकर रखना है और नाउन में आप इस वीडियो के देखने के बाद नाउन में कभी भी confusion नाम का सब्दोता है ना एक वाड आता है बचे के मैंड में क्या है मनमें आपको संब्साइए चाहिए एक चली नाउन है क्या अवह सार बच्चे कहते हैं Sir नाउन दद नेमिंग वर्ड नाउन इस दनेम उपर्सन प्लेस संथी इकल्ड नाउन होता क्या हम जानना यह चाहते हैं बताओ चलो तुपमें बताने के स्टार्टिंग करता हूं नाउन की सिंसले को जानते एकदम बाड़ेगी से देखो यह जो नाउन है ना आपका यह लैटिन वरड लैटिन समझते हो ना लैटिन सब्द हिंदी में लिख दिया नोमेन N-O-M-E-N Latin सब्द Nomen से लिया गया है जो noun है न, noun यह Nomen से लिया गया है जिस Nomen का मतलब होता है Name N-A-M-E यह पता है न, name का हिंदी क्या होता है मुझे बता दू Name का हिंदी होता है Name, यहने की Name करन तो कहीं न कहीं अपने आप में यह जो noun है सो कर रहा है किसी चीज को Name को बतलाएगा इसके जब हमने इसकी कैटरिया को तोड़ने के कोशिस किया हमें पता चले कि न, एक चूल में जो noun है किसी ने किसी चीज को Name को रिपरजेंट कर रहा है धर्ती पर एक बात या रखा है धर्ती पर यह कहीं भी जहां तक आपकी सोच जाती है वहां पर जो भी चीजी होगी जो कुछ भी आप देखते होगे सुनते होगे एट लिस्ट 99% के समें वो noun ही होते है जैसे मेरे हाथ हमें यह मार करें मैंने इसके बार में सोचा इमेजिन किया जो को भी सोचते हो और उसका कुछ नाम होगा वह noun होगा सोचने इस नहीं हुआ सोचते हो उसका नाम कुछ होगा वह noun होगा जैसे सपना तो सपना मैंने में ख्या लाया लेकिन उसका नाम क्या है सपना तो वह क्या noun है जैसे हम लोग कहते हैं दौड़ना स्वास्त के लिए अच्छा डालना स्वास्त के लिए अच्छा उता हर्व का नाम है एक सन का नाम है तल्गनाल तो वह यessee तो क्या होगा अब बहुत साफर देखो इसकी क्या होगा एगुड एक्सरसेच अब सभी को पता है बहुत अच्छी तरीके से पता है वाक आपका वर्व होता है लेकिन अभी जो यह रोल कैसे नहीं भार रहा है अभी यह फंसन कैसे कर रहा है नाउन कर रहा है जैसे देखो बहुत प्यार समझना बाड़ी की समझना यह मों का फिर कभ आपके सामने दिखाई दे रहो ना मैं भी एक हुमन हूँ बट अभी रोल कैसा निभा रहा हूँ तीचर का जैसे ही मैं जाओंगा घर पे इच है रोम पे फिर वहां पे हमारे साथ में कोई ने कोई भेट होगा जैसे मेरे भाई होंगे बहन होंगे तो वहां पे कैसा रोल जैसे ही मैं आप कहीं दोस्त को साथ चला गया जैसे मेरे रामु सयामु कोई भी फ्रेंड है मैं जैसे अकले से कोई फ्रेंड है उनके साथ चला गया ठीक है तो जब मैं उनके साथ जाओंगा तो वहां पे मैं टीचर नहीं हूँ वहां पे मैं टीचर नहीं हूँ आज एक् किसी भी इनसान को देखकर यह नहीं पता कर सकते हैं कि एक्शुल में वह है क्या जैसे मैं अगर मैं क्या वो क्या बोलते हैं जज जज बोलते हूं न मैं ब्लैक सट और वो टायू लगार के पहन के खारा हो जाएंगो तो क्या आप मुझे जज कोगे नहीं मेरे कारिय के अधा कि यह किया आपको सभी का पाता है वाक आपका प्योड वर्व है कब तक वर्व है जब तक कि सेंटेंस में यूज नहीं हो रहा है जैसे ही संटेंस में आता है अपने आपको चेंज कर ले तो अंग नहीं कहते हैं कि समाज में जाएगा चरपाचगों लोग के साथ रहेगा ममी कहते नहीं कि बेटा में गलती कर रहा है जैसे ही समाज के लोगों में जाएगा ध्रियरे समझ जाएगा कैसे दुनिया चलती है कुछ भी चलती है अपने आपको वह उस एकॉडिंग क्या करेगा ढाल लेगा तो सब्सक्राइग तो मुझे बताना मैं जैसे लिख रहा हूं दो पूर इस अनेश्ट पर तो हॉनिश्ट नियुक्त है अम अजय बताना यहां पर पूर है क्या कैसा रोल एक्ट कर रहा है एक बच्छे ने कमेंट में पूछा था यूट्यूब अले अजय बता है यह पर पूर अभी अजय को आप लो देखो आपको रटा नहीं मरना ना उनको वो क्या बोलते है डेफिनिशन को रटा नहीं मरना है क्योंकि अपकी एक्जाम में डेफिनिशन नहीं आता है एक्जाम नर आपसे कोस्टन करते है कहीं पी जाओगे तो आपसे कोई डेफिनिशन नहीं पूछेगा कुछ लोगों को छोड़ा करके जो ओल्ट टाइप को होते है वही आपसे डेफिनिशन पूछते है वही आपको पुबर दिखाई दे रहा है, यह क्या आपका adjective है, आई तो कैसे है, तो देखो यह adjective नहीं यह अभी, यहां पर यह role निभा रहा है noun का, कैसे, प्योंकि रोल यह कहता है कि जब भी कोई adjective में, जब भी adjective में हम उसके पहले article 2 लगा देते हैं, कौन सा article 2, तब वो adjective adjective नहीं रह जाता है, वो अपने आपको क्या चीज में पढ़नत कर लता है, noun में, जैसे देखो, गाव में बराती देखे हो न, गाव में किस-किस ने बरात देखा है, जैसे गाव में वो अबराती में वो आ हम उसको अपने को format दे देते हैं, जैसे पुसाख, आर्टिकल का क्या चीज का काम कर रहा है, जैसे adjective का, इस adjective में हम article 2 लगा दिये, जैनि कि उसको पुसाख पहना दिये, बजनिया जैसा, तो यह क्या हो गया, नाचबाज जो उसमें से बिलॉंग करने लागा, जैनि कि noun बन हम लोगों ने इस चीजों से सिखने से क्या हम लोग, मतलब एक निसकर्स क्या पाया, कुल मिला करके, हमने निसकर्स यह पाया, जो noun होता है, हम किसी वर्ड को specific noun नहीं बता सेथे है, हम उसके sentence में यूज, यानि कि sentence में उसका function कैसा है, तब ही हम बोल सकते है, तब ही हम बोल इसे तरह यह sentence होता है, तो sentence में इसके काम क्या है, function क्या है, उसके according में change होते रहता है, चलिए, यह चीजों बातों को समझना है, लिख भी लेना, थो आप वीडियो को पीछे कर लेना, अगर जो बच्छे नहीं लिखे होंगे तो चलो, वैसे आपके पास यह recorder फर्मिट में इतनी बार नहीं समझना है, उतनी बार दे को प्यार से समझो, और मैंने spirit थोड़ा कम कर दिया, बहुत प्यार से समझाता हूं, इतनी प्यार समय, और प्लेन में भी नहीं समझाता था बाद करूं तो, आजो, यह नाउन, नाउन नोमेंस लिया गया, जिसका मतलब होता है, हम अगर देखनी के प्रयास करें, तो नाम क्या क्या चीज के हो सकते हैं धर्ती पे, भाई धर्ती पे हम लोग क्या को, मतलब किस category को लोग रहते हैं, एक तो human caste का होगा, जिसमें लर्का भी आता है, लर्की भी आता है, क्या बोल सकते हैं, हैदर, मम्मी, जो भी कुछ आते ह होगा, एक आजा था आपका animal category, animal में हम लोग भी आते हैं, अगर science का district से चलोगे, recording to science, तो हम लोग भी animal ही category के है, बट animal को हम लोग मालनों, इंगलिस में एक अल्ला category ही रखते हैं, जैसे कि हो जाएगा animal में, पस्वी पक्षी वाला आगे, कीट पतंग भी आगे, वो होगे ठीक है, उनका भी नाम, अब आज प्लेस वाले में, प्लेस में पोड़ी जो प्रित्वी पर जहां भी जहां तक प्रित्वी फैला हुआ है, प्रित्वी के अलावा भी कोई ऐसा space हो, उसको भी नाम को भी हम लोग नाम भी रखेंगे, ठीक है, इस चीजे बताऊंगा लेकि कोई नी, तो एकसंग की नाम को भी हम लोग नाम में ही रख लेंगे, क्योंकि कुछ ऐसा चीजे सीखोगे, जो अभी तक नहीं सीखे हो, ठीक है, और क्या क्या रख सकते इसके अलावा, हाँ, आपके condition, जैसे कभी कभी condition ऐसा आता है, पर condition खराब हो जाता है, जैसे सीखिने साथा बैमारी हो जाते हैं, तबेद खराब हो जाता है, वह भी रख लो, हाँ, कभी-कभी मन में हम लोग का idea आता है, विचार भी आता है, तो विचार के भी नाम का हम लोग नाउन में रखेंगे, अल्लिस्ट में 7-8 बता दिया, चीजे जो नाउन में रख सकते हैं, चलो तो हम नाउन किस-किस खूब बोलेंगे, फिर इसके definition के बढ़ेंगे, और बातों को समझेंगे, देखो, नाउन का definition समझने से पहले एक चीज समझो, जो आपका Oxford, समझते हो ना, Oxford, Oxford English Dictionary है न, जो आपका, Oxford English Dictionary, नाम सुने होगे, Oxford एक Harvard भी है, University भी है, तो Oxford English Dictionary के अनसा जो हमारे पास वर्ड है न, मतलब दूइतिया संस्करन जब हुआ था, तो इसमें वर्ड लगबग पाया गया था, 171 और 476, काई धाया है, सेकर आजार दस जार लाग, 171,476 वर्ड पाया गया था, दूइतिया संस्करन के अनुसार, according to second edition, अक्सपोर्ड जो हवाड है, माल अनुसार हमारे पास, इंगलीज के पास, अभी तक वर्ड कितने है, 171,476 यह रूट वर्ड है, ठीक है, रूट वर्ड यह है, ठीक है, अब तुम यह नहीं लागा देना, के सरफिक्स अफिक्स लगा करके, कोई compound वर्ड बना देना, वह अलग बात है, लेकिन वास्तों इत इतना में से इतना ईउजी नहीं किये जाता है, यारनिकर 40,43 हटा दो, 1,70,000 में 40,43 हटा दो, 1,20,000 के पास सम्टिंग बच लगा, अब इन में से, जो घटाने के बाद में से, 50% कि जो होते न वो नावन है, घड़े भाई, जो 50% बचता है न इन में से घटाने के बाद, व कि यह कृटव मुझे दिया है तो इसको एक को मैं दस होना में करके देने को सोचता हूँ ठीक है तो आप पैसा पे किये हो और किसी की भी पैसा ऐसे नहीं आ तो उनके पापा मैमी काम करके पैसा पे किये होगे, चार शना नमर प्या, ऐसे लही आ जाते हैं भाई, इसके लिए काम किये हैं के पापा, तो आप उन पैसे को सूल करना है, एक इक चीजों को सीखना है, ऐसा टाम वेस्ट नहीं करना है, तो 50% सिर्फ और सिर्फ नाउन होते इन 50% जो बच गए, इन में से 1 by 4, यानि कि एक चौथाई, इन में से एक चौथाई, जो होता आपका, एजेक्टिव होता है, क्या होता साथियो, एजेक्टिव होता है, आपका उनसा बच यह भार्ग, तो देखो, जो भार्ग होता है, इसका सात्वा भाग, इसका सात्वा यानि के जितनम हैं यह वाजहनुग होता है यह चोई साथवा भाग होता है और जो बच जाता है इससा हिसे बाद शीरा आपनों काई जो भी कुछ वड़ बच जायते हैं वो सारे आज आता है इसमें समझ रहो ना समझ में आ रहे हैं मैं क्या बत ला रहा हूं कि 50 परसेंट नाउन होते हैं तो बत बीड़ा ना जाला चाहिए कि बीना डेटा का आप काम नहीं कर सकते हैं ठीक है बीना डेटा कर देटा तो पता होना ही चाहिए तो डेटा पता होना चाहिए आपको इमिटादो डेटा नोट कर लो पहीनी बात और बहुत प्यार से पढ़ना साथ ही हो चूंकि ये मौका ना फिर दोबाड़ा कभी नहीं पाएगा सीखिने का और जो मेरे अंदर जुनून है आपके अंदर भी जुनून होना चाहिए ठीक ह देखो अंग्रेजी बोलना बहुत असान है कि हिंदी बोलने के लाजता है कि हमको सीखने के लिए गया नहीं है लेकिन जब कोस्टनिंग करने के बात आते हैं साथियों बहुत टॉफ होती है अगर वैसा रहता है ना ताज सब कोई बच्चे एक्जाम का असानी से क्रैक कर स बहुत रॉफ होती है इसकी कोशन सौल करना तो जब यह सब चीज आपको पता हो गया बेसिक फॉर्मेट कहां से कैसे क्या क्या चीजी हुई है तो आपको पहले से इंट्रेस्ट आजाएगा देखो कोई भी चीज को पढ़ने के पहले आपको उसमें इंट्रेस्ट लाना ज चाहिए चल यह चीजह समझर आगए बात कर लेते हैं ट लोग ऌत करिए है Какना लोग बशाल को कमेंट बॉक्स में अपल् संद बनी मुझे पता है देता है कि नहीं? मुझे नहीं पाता है, यह आप लोगों को पता होना चाहिए. आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीके. चो लो इसके हम definition के भाद कर लाते हैं. यह कर लाता साथ यह, definition, definition थे पहले कुछ और चीज बताना था मिश. आज़ो, नाउन क्या क्या चीज हो सकता है, देखो, हमने एक नाउन बनाया, घेर दिया, अब नाउन क्या क्या चीज हो सकते हैं, नाउन किसे बोल सकता हैं, देखो, किसी परसन का नाम को भी हम लोग, हमने सिखा कि नाम, नाउन नॉमन से लिएगा है, नाम से, तो हम परसन के नाम को भी क्या बोल सकते हैं, हम किसी प्लेस के नाम को भी क्या बोल सकते हैं, नाउन बोल सकते हैं, दिख रहा है, ठेक है, उधर से देख रहा है, उधर से नो देख रहा है, बढ़े हैं, चलो, किसी परसन, प्लेस, किसी थेंग को नाम को भी हम लोग, नाम बोल सकते हैं, किस कंडीक नाम के नाम को भी जैसे अब बताया है कंडीक सिंब के नाम को भी लोẶ् Musk सक्ते flour के दिए चलू हम देड़ें बात केलिए था क्वाइल्टी को क्वाल्टी को नाम को भी नान भी बतान ऑफ नान कहेंगे अब समझाओग period को यह से दिक हें एक थे स्पोटीए सबमванे सब सब्सक्राइब जाते हैं सारे सब करिया और अंट कम देखे टो कई लेल को लोग सब आप accounted के इक संब्सक्राइब यानि की एक सं आम कday नाम के नाम को नवन बोलेंगे प्लीज को करिदे थे हम भीर और यंथा सब crusade सबिह ए fort प्रित्वी पर निवास करते हैं इसमें सारी के सारे समाज आते हैं इन कैटेरिया में जहां तर मुझे पता है कोई बच जाये तो मुझे बता देना ताकि मैं अपने आपने भी कोई भी यह सोचे कि मैं पढ़ीूर्ण हूँ कभी नहीं तो आ crisis शीखने की आपे कोई में आगे आ कि वह सबूस Horiz BA मुथ अप कहीं बता दें जैसे जैसे एक्षन के नाम एक्षण के नाम मुमेंट होगे अब चलो आडिया के नाम क्या हो आप लोग बताव चलो पर्शन के नाम तो तक बता आता हूं जिसे राम ठीक हो एनिधिंग एनिमल में आजाओ डॉग क्वाल्टी में आजाओ क्वाल्टी में आजाओ जाएगा गुड़नेश अच्छाही ठीक है गुड़नेश और आजब कंडीशन इलिनेश से पंडीशन ऑगता सी भी होता है कंडीशन खरआब된 भर्वसीखनेश थीषाह…. न ऑजा खुन में क्या जाएगा पेल्ट्व क्विश्ल प्लेड़नेश इलहाबाद जोड़तव हम पारुसा दै डे रहरे है अपनी अलिया करँब पर्चनर दे या में एक बचार यह यहां प्लानिंग का नाम हो जो भी डाल लाना यानि कि हमने अबर आल यह समझा इस चीजों से कि नाउन आपको इन कैटेगरियां में इन सब का नाम होता बताओ अपने क्या-क्या नाच चीखा एक संग वाला में नहीं सिखा और एक संग कम लोग नाउन बुलते कहीं अपने यही च आपको नाया मिल गया पात चीजे नाया मिला मिला ना मिला वह तक बज्रूल बताना और दोस्तियों को साथ देखो यह कोर्स अभी मात्र 499 नहीं मिल रहे साथ हूं जो कि आप्रान में हम सही बताऊं तो तीन हजार पे लेते थे मैं इस चीजे को लिए लिए बता रहो आप साथ ही आपको नूर्स भी देते हैं साथ ही बुक भी फिरी कर दी हैं बता इतना सारे चीजे आपको मात्र 499 नहीं में रिपया में तो जरूर बताएगा दोस्तों को भी तारकि वह भी जो मतलब कैटरिजा इसकी फाइदा देखो भी उठा सके हमने यह समझा कि इन सब क्या डिफिनीशन लिखवा दिया जाए तो डिफिनीशन खुद से लिख लोगे बोलते हुए तो भाई लिखवा देंगा हमें लिखवा देना आपने मुझे खड़ी दियो ना जैसे बोलू ऐसे घर दूंदा अर देखो भाई मैं एक सी बदा दो कोर्शन ना कोर्शन का लेवल में जो आपको एयर फोर्स होते हैं ना एक्स भाई और एंडिये की लेवल तक जरूर में कोर्शन टच करवा दूंगा मैं उनमें आने ग्रांटी नहीं ले सकता लेकिन टेन टूल्थ में आप फोर के आओ इतनी मैं ग्रांटी लेता हूँ इतनी मैं ग्रांटी लेता हूँ एक मिनट लुकना भाई एक मिनट अकलेश भी आओ कर दोस्तों थोड़ा सा टेक्निकल इसी हुआ था कोई नहीं वह ठीक हो गया चलो हम लोग बात करें साथ हो डिपनीशन की फ्रह बहुत हो जाते है के टेक्निकल इसू तो इसके लिए आप लोग टेंसर नहीं लेजिएगा ठीक है अब आज हम लोग इसके डेपनीशन करबठते हैं एक दम बिलकूल डेप से सीखना फिर यह मुपाने मिल पाया का सीखने की तब बधिया तरीका सीखना और इसकी देखो नोट सी बनाए देखो पेडिया प्रेप देखो जो अपरे नोट सो थी ना दुनिया के सबसे बेश् तक से तक समय सिंभ में हमेजा इसा कुछ नया नया हो सकता है घुल बताता हो अदेरा में किसी भी ऑनलेस परताह में किकता हु तक सौदध जीगता हूं उसमें कुछ नया में होता है तक भी चैथ दो प्रेप लेकिन कुछ नया चाहता हूँ, पेश दे करो, आप लोग इसकी नहीं करने, नहीं तो फिर कभी नहीं सिख पाऊगे। मतलब कुछ नया हमेसा सिखते रहने के लिए बताया हूँ, ठीक है? इसके डेफिनीशन के और बढ़ते हैं या भन में, ठीक है धिरे धिरे प्रयास करते हैं डेफिनीशन के और बढ़ने की? चलो, बहुत गोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो the word that indicate here you present प्रेजरेट बड़ दा अधुन अधुन परसंग प्रेंग एंवल quality, condition, condition, action, idea, and something. and something is called now, samjho, friends, Hindi, we will give you a word, which is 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 a word, which caljhiya ka nám, kisiy idea ka nám, xan matlab kariya koota, kisye idea ka nám, kisye something, ropheus bachi tranhukki diya ho वस्तु का, जानवर का, क्वाल्टी का, कंडीशन का, एक्षन का, एडिया का, सम्थि, मतलब कुछी भी चीजों का नाम को परेजेंट करें, उससी को हम लोग नौन करें, बता दो, किसी को कोई समस्या दिक्कत परसानी, तो मुझे बता दो, प्यारे साथ हूं, बताओ जल्द चलो हिंद्धि में लिख दे तो, आप लोग के लिए, क्योंकि आपको हड तरह से आना चाहिए, देखो, हिंद्धि में लिखने की प्रयास करूं, तो हो जाएगा, जिस शब्दे, जैको थो लो धाकिं फ्रावोद गवराएगा, तो इसके लिए स्रुछी, जिस शब्दे स किसी ब्यक्ति अवे इंग्लिस में लिग्ड़ता हूँ किसी ब्यक्ति लेस थिंग अनिमल अनिमल वाल्टी वाल्टी के बद कंडीशन एक्षन आइडिया एंद सम्थिंग के नाम को दर्साता हूँ नाम को दर्साता या इंगित करता हूँ इंगित करता हूँ इंगित करता हूँ उसे नाउन कहते हैं करता है एंग अगित करता हूँ इस थो उद सब्व्वस्थ से किसी ब्यक्ति प्लेस थिंग एनिमल वाल्टी सफ़्ठी करतम नाम सम्थिंग के नाम को तो नाव कहलाएगा, ये भी एक वस्तु ही है, इस वस्तु का नाम है दो हो, अभी दिन की दो 44 हो रहे हैं, इसकी नाम क्या है, फोन, तो फोन इसका नाम है, ये भी क्या होगा, नाव नहीं कहलाएगा, मज़रे हो ना, छेले, मारे पास एक वस्तु है, इसका नाम है, नाव, आपके सामने कोई ब्यक्ति खरा है इसका नाम है ससी तो ये भी क्या होगा नावन क्या है सब्सक्राइब एक्जामपल ले लो रामיד चाल्ड्डड हुड़्ड हैपिनेस हाह और क्या सकता है ड़च ड़च डोच डॉच ड़च लगा ले लो बहुत स्бы्क्रांच जिस है क्या कहळाते है अब्के के दिफ्कम ecology स्माज में आया के सुन आप गने बताओ इसन ना कर लिए वो जय तो बता देना मुझे प्यार दोस्तों वो जय तो बता दो क्योन कैसी ना कर लिए हुआ भारत। कि ना ना पर। यह नावन बना तो क्यों बनाएगा तो नावन क्यों बनाएगा? क्यों कि विदाउट फंसन जाने हम मज़ा नहीं आएगा क्यों कि फंसन की बात हमने सुवातमी की थी उसकी फंसन जान लो कि नावन की फंसन क्या है इसे संटेंस में नावन आता है तो क्यों आता है? रावन में ताला चेहे कभी कभीत अब सारे स्विह इते इते स्वायों क्यों भाना थ devo सकते हैं तो वह एक को फाल्तों टाप से कोरशन मोसा थैक है तोिजा यह जमना जणना जरूरी होता है मुझे पता हुगा आपको पता हुग तो मैं जरूरा बता को ठीके, अब ऐसा फाल्ट वाले question मत दिनना, क्यामने बनाया तो किसने बनाया, बनाया तो क्यों बनाया, तो वैसे होगे न, एक mind को वेपोफ टाइट से question. हमें function जानना है, ठीके, देखो, अब noun का function जान दो, function of noun, इसे बोलते हैं साथ हो, function of noun, noun का function, ठीके, इसे क्या बोलते हैं साथ हो, function of noun, ठीके, ये second of topic, second मतलब लेबल को बराऊं, थोरा से लेबल उपर के यां, समझे न, जब भी आप sentence लिखते हो, जैसे मैंने लिखा example के तौर पे, समझे न, सासी, is a good boy, ठीके, मैंने लेगा, तो यहां पर देख रहे हैं सासी कहने कहीं, आपको मिद बेशी के समझा रहोगे, नहीं बता रहोगे, क्या काम होता है, समझो फिर आप समझ जाओगे, आपको का समझे लरका है, बवाय थे, क्या आपका सासी कहीए, नाउन है, समझे न, प्याड़ से, एक अच्छा लरका है, बवाय देखा, बवाय भी क्या आपको साती वो नाउन है, हाँ नावन है अब मुझे बताओ यह जो ससी यहां पर यूज किये हो यह कैसा काम कर दवा यहां पसंद है तो आप लोग जो भी बच्छी ट्रांसलेशन के वीडियो देखे हो गए मैं इसलिए हर वीडियो डालता हूं अलग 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 काटेरिया से ताकि बच्छी हर एक च वीडियो मै जो पहला वर्ड होता जो सब्जीक्ट का कां ते चाल समझेन अ हूँ पिर चीजों का हम elaborate करेगम दिरी दिरी, यहां पे आजामें, मैंने पुछा कि सटी क्या आछा है क्या आच्छा है, तो लड़का आच्छा है इसका what cancer आ रहा हु आतु क्या हो जाटा थो अब्जेक्ट, अगर यहां पुछता सटी कैसा लड़का है, तो आछै, तो वह एजेक् इससे आपको कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ नाउन वड़ा से मतलब है, क्योंकि नाउन चाप्टर पढ़ रहे हैं, जब इसके दूसरे चाप्टर पढ़ेंगे तो फिर दूसरे वाल चाप्टर से मतलब रखेंगे, आपको भोजिमर साथ पत्तल पर है, अगर पोड़ी के अगर गय होगे, साधव उधी में, तो वहां पर शकार ही होगा, तो मानतारी के बाद करोगे, नहीं नहीं करो, वैसे यहां पर, पर नाउन चाप्टर पढ़ेंगे, तो बहते हैं, हमने पहले यह समझा कि यहां पर एक नाउन था, यह रोला आजे, कैसा रोल कर रहा है, सब किन-किन को पता नहीं कि subject क्या हो तो अब्जेक्ट किया हो देखो YouTube पर चली जाना playlist बना होगा तो वहां पर देखना object चार नमर लेक्चर है तिसी नमर लेक्चर है बताया गया subject object कैसे पहचान जा ठीक है अगर वह भी नहीं है तो इस जो पेल कॉर्स में अभी देख लो शेकर नमर लेक्चर या ऐसे ही तो वहां पर बताया गया था sentence के format तो वहां भी समझ में आना चाहिए तो वहां बताया थे हैं बहुत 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 मैं कि अच्छे तरीके से तो हमने पताया कि यहां पर जो न इस्कूल एवरी देख यही किसके लिए आशासी के लिए है ठीक है क्योंकि हम दोगा रिप्रेटेशन नाउन के रिप्रेटेशन को स्टॉप करने के लिए इनकी जब हम लोग बार बार नाउन को नहीं बोले उसी के लिए तो पनाव लाएगा तो इससे हमको मतलब ने यहा पर एक स्कूल आपका यहां पर नाउन है स्कूल क्या है नाउन है किसी किसी क्या है किसी प्लेस का यह नाउन है जैसे देखो कोई एक खर्मेट होता है घाट आप से बना हुआ आस पास अब बंगी लागा होता है तो उसे हम क्या विलते है स्कूल तो यह क्या है नाउन है अ कॉम्प्लीमेंट sih कि ε अब इनाइघ मतलें के मतलब होता है एक मतलब का हमनों एक जो नाउन तो यह एक बार सब्झेक्ट कि तब आया हической होगे तुछ हमने फिर संटेंज में देखा तो जो यह नावन है यह कम्प्लिमेंट के तरह था एक शुली सार लोचक या है हम जानना चाहते हैं तो देखो साथ यही सब तो थे जो नावन के बनवाया दरवाजी नावन के कोई रोल नहीं था आपदी रामने तो खोजी नहीं था स्मझ रहु ना अगर दुलह न जावन अगर साधी में दुलह यही न रही तो फिले साधी होगा नहीं होगा गर इसके समें हो नहीं हो उसी तरह यहाँ पे हैं नावन नहीं है तो जायतर नावन कहीं खेला इसमें आमने शुरुवाट टर्म भी बताया था तो जो आपके इंगलिस ग्रामर है जो इंगलिस है आपका इसमें 50% जो रोल नहीं भाता हूँ वो नाउन ही नहीं भाता है जायतार नाउन ही आएंगे समझ रहो ना मैं क्या बतलाना चाहर हूँ तो एक बर नाउन सब्जेक का काम किया एक बर अब्जेक का काम किया एक बर कम्प्लिमेंट का काम किया हम कहीने के समझ पा रहें कि नाउन एक काम नहीं करता है उसकी तीन काम है एक तो सब्जेक का जैसा एक तो अब्जेक का जैसा जैसा और संटेंस का स्ट्रक्चर तो यही तो होता है संटेंस के स्ट्रक्चर सब्जेक्ट होता है देखना प्यार से वर्व होता है और फिर अबजेक्ट होता है यह कंप्लिमेट होता है कंप्लिमेंट होता है यही तो सोड़ी दीख नहीं रहा है मैं फोड़ा इधर आना तो तुम प्यार से समझाता हूं मैं नहीं दिख रहा हूँ सब्जेक्ट होता है अब्जेक्ट होता है यह कॉंपनिमेंट होता है सबूही क्लिक्ष पेसें साइए चलिकले बोस सादेंस का इसदी प्रेस बताओ सबूही और कशा कंपलीत बता नियुक्त का बता इसलिए नावन को ग्रामर में लाया गिया, देखे, subject का भी काम कर लेता है, अब्जेक्ट का भी काम कर लेता है, नावन छोटा मोटा नहीं है, नावन को अकले मत्समुझी है, बहुत तरा काम करता है, अई ने रहेगा तो sentence बनाना impossible होता है, समझे जो नावन आपका होता है, subject काम करेगा, object का म करेगा, compliment का काम करेगा, ओर इसके दिये subject, object, compliment के चलते, noun को लाया है, अधर आवाज, noun का को अस्थित्व ही निता ग्रामर में, समझे तो ना, जाब लैंग्वेज, इंग्लिस, लैंग्वेज था, कब लैंग्वेज था, कब लिए नावन का को कि पा लिए केहनें कि हम एक चीज straat हम करनाया कि जो आपका नावन होता है सभजेक भी कूप ल वर सकते हैं कंपलीमेंंट होता है उड़िव और शेक्त समझेजक जैस में आई की नहीं है हां इचीजे समझ माया की नहीं है चले मैं लिखवाता हूं फिर समझना और इसकी फिर कुछ एक्जामपल करवाऊंगा तब जाके मज़ा आएगा अधर्वाइज मज़ा नहीं आजाएगें ठेक है कि नहीं होता है कि यह बात ही आपको मैंने देखा है अपको मैंने एक तो अबजेप्ट का भी काम करता है और एक आपका सास्यों का काम करता है अधर्वाइज में पहले कर दिया तो भाइज तुम बाहरे में किसी का डाउप नहीं रहा नहीं चाहिए है मैंने सीका, शब्यके मिं हो सकता है, अब्यक्त मिं हो सकता है, कंप्लिमेंट मिं हो सकता है किस किस समझ Haginäft को नहीं आई किस कित पहले बता दू, चलो मैं कुछ कोर्संस Ой वहां पर सब्जेक्ट है क्या है कैसा आप लोग बताओगे, मैंने जैसे एक एक्जामपल लिखा, बहुत परास एक्जामपल, बार बार सुनते हो, आई एट ए मैंग, ठीक है, यहाँ पर चो मैंग और वड है, मुझे बताओ, यह क्या कर रहा है, यह मुझे पता है कि कमान नाव ने, अभी सब नहीं पराया आपक फंसन ही नहीं पता हो, तो क्या कर लोगे, इस नहीं कर पाओगे, तो बताओ यहाँ पर जो मैंगो है, आप नहीं पुछना चाहते है कि इसका टाइप्स क्या है, आप बताओ यह फंसन कैसा करता है, काम इस क्या कर रहा है, यह जल्दी से बता दो साथ हो, बहुत ख़ुत, अपनी अच्छे, अपनी लवल पर बहुत तरीके से ट्रीके सा ट्राइक किया, देखो, किया करोगे, पुस्चनاج प्चा ओगे, क्या खाता है, मितलब जैसे कुछ होगे, मैं क्या खाता हूं, मैं क्या खाता हूं, तो आं, what का इंसर आ रहा है, याशना रहा है, तो मैंगो तो चुन्रों को रुत माखशाना छ़्हें मुष्कि क्या हुवारे मुझाम लंट ना उनजा क्लश समेग़ के कि अपया है लुटि समया है लुक हुभ ह है सब्सक्राइब करकिए है लुक्राहन है पत्रों है को पला कि नहीं है कुर्ण कि अब ठोरा से चीजे आप और ज़ान लो मतलब हकूए ज़ा चीजे मतलब जynn किछका घंगे अब गतल अब तक यह आप नौन का कितनी टाइप पर इमुझे थे मुछे बड़ा से ज़न दो अब अब लेगां चाहिए न३ंब होते हैं आप लोगों ने पढ़ा है और कितने टाइप मुझे बता दो फिर कल मैं इसके बारे में अच्छे दिए पर चार्चा करूं मैं आपको टोटल नाउन नौ परकार के प्रहा हुआ ठीक है ऐसे तो होते बहुत है नाउन का टाइप से पर वह आपके सिलेबस में नहीं है वो PCS वैच्छे में परहा जाता है ठीक है बाइद वे मैं जो दिगुदर वे में यूज होता है वही नाउन को बताऊंगा वो आप नहीं जानते हूं ठीक है ठंडी आ गई है वही मैं मैं ऐसे तरह जोस मत आप लोग के पढ़ाने को जैसे पिछले हां पीशट पर ही आगया अगया अगया ठंडी है ठीक है अभी तारीक कितने तारीक है यार तुम लोग देखो 21 नौमबर दिखाई देर है आपको 21 नौमबर दीखना चाहिए यार तीन बज़िए ना 21 नौमबर है आज तो ठंड लग रही है आई नो गरीविए अट अभी प्रहाने किसे नो जोस जनून रहता है ताओ आप सब इसका नोट्स बनाओगे न और देखो यह चीजे मैं आप सब का टेस्ट लोगा टेस्ट यह आप्रिकेशन नहीं होगा टेस्ट आपका यूटूब पे होगा अग देखो टेस्ट में क्या क्या चीज़े मिलेंगे मैं श्यूर कर देता हूं तेन लड़के को अपने तरब से इस्ट्यूट के बाद नहीं करना हूं ए इन फ्यूचर के बाद बता रहा हूं दस बच्चो अध्यूर का को प्यंगा देली किता को पीख दों का डेली मतलब जब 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 टेस्ट लूओंगा दस लरको का को निए को पी कर दों दस बच्चे को ठीक है उनमें से कुछ 10 कि अलावा पाच बच्चों को मैं लग भाग यहां पे 10 रुपे से 20 रुपे को बिच में रहा क 10 रुपला भी कोपी आता, 20 रुपला मतलब जिसनी मैं टेस्ट लूँगा यह अपने पैसा से दूँगा, अपनी कमाई के पैसा से दूँगा किसी इंसूर्ट के बार नहीं करो मैं जहां पर आख अपने तरफ से दूँगा क्योंकि मैंने पोर्स लिया है आपको 199 रुपला मैंने पोर्स लिया था उसके सामना 20 रुपला मैं एक सोर पर दे दूँगा यानि कि एक बच्चे का पोर्स का आपका ऐसा ही दे दूँगा उनमें से एक बच्चे जो होंगे उनका मैं मात्रम 50 रुपला मतलब सेंड भी कर सकता हूं बट कंडिशन होगा 75 परसंट जो भी मैं टेस्ट लूँगा 75 परसंट पलास आना चाहिए यह भी होका 90 परसंट जो लाएंगा उनके लिए 85 परसंट मतलब जो कैटिर्या उनके बीच मिलेगा इसके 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 मुझे भी लेना होगा इतने बचों के मीणेंगे वह भी क्यूज करा हूँगा कि वह प्रसंट छोटे मटे लेवल के नहीं रहेंगे वोस्टन आपको टर्च करके आएंगे आपको लेवल को इंडिया लेवल तक का वॉस्टन टर्च करके आएंगे तो प्रेपरेशन को जा पर दस तरीके से करना है, और अभी जो टेस्ट लूँगा और बेसिक लिबल से लूँगा, मैं अभी नावन पर है नहीं हूँ मतलब, लेकिन जो बेस बताया हूं, उसी के कॉटिंग पर मैं आपको टेस्ट लूँगा, जो मैंने आपको संतेन संजाय क्लॉज पर हाया हूं आपको, उसी के कॉटिंग पर मैं टेस्ट लूँगा, और उनमें जो अच्छा बच्चा करेगा, मैं तो कमेंट देखूंगा, ऐसा फिर मैं नहीं देखूंगा, उनमें तो जो अच्छा करेगा, उन्हें को जी, मौका, धीतिने का मौका में सकता है, बाई समझे लो बाई यह होगे, लगबग तीन चार्थ रुपई हमने चले जायेंगे, एवरिज क्या बलते हैं साटर्ड़ यानि कि सनी बारभी, अच्छा करोगे तब, अच्छा नहीं करोगे तो फिर तो बात ही आलाएगे, हां, जिन बच्चे अगर सोशते होंगा कि आपको मात्रा 499 मिल जायेंगे, तो आपसे रिक्विस्ट है, लिए जिसकी को ज्वाइन कि दी, चार सुनननन तो कोई जादे नहीं होता है, आप चार सुनननन तो जो पे करेंगा आप यहां से पास सकते हैं, यह गरांटी मैं दूँगा, अगर मतलब तीम हमारे रेदी नह लिए जोगा मैस नहीं आती है, बिल्कुल मैस में कुछ भी नहीं आता है, तो अदम लगता है, मैस का नाम सुनते ही आपको टेंशन आजाता है, कपार चकरिया नहीं लगता है, तो प्लीज अपते इदेरे स्टड़ी आपको इस्टोर किजेंगा, वहाँ भी मैस से क्लास भ देना ही नहीं है, आपके यूटिबे भी क्लासस मिलते हैं, और अगर आपको सबच्छम हो, तो यह कुर्स जोग जोईन कीजिए, बहुत फाइदे मांद है आपके लिए, बस आज के लिए इतना ही जय हिंद बंद मात्रम पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, थैंक्यू